नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। बीजेपी नेता Harak Singh Rawat पर रेप का मामला दर्ज, कांग्रेस से कर चुके हैं बगावत। Uttarakhand के हरीश रावत सरकार में थे मंत्री। ऊना दलित कांड में अपने ही सरकार पर भड़के केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले, गोरक्षकों के विरोध में आए, कहा गोरक्षा से जरूरी है मानव रक्षा। जम्मू कश्मीर के नौगाम सेक्टर में सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़, दो आतंकी ढेर, कार्रवाई में सेना के दो जवान शहीद, एक घायल। बाढ़ से असम बेहाल, 22 जिले पानी से लबालब, गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने किया हवाई दौरा। बिहार में गंडक नदी उफान पर, 2000 घरों में घुसा पानी, लोगों ने बांध पर ली शरण। और नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी करेंगे बिहार के शराबबंदी अभियान का अध्ययन, शराब छोड़ने वाले लोगों के बीच जाएंगे सत्यार्थी। सीएम नीतीश कुमार के आमंत्रण को किया स्वीकार। जम्मू कश्मीर के नौगाम सेक्टर में सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई है। इस मुठभेड़ में सेना ने दो आतंकियों को मार गिराया है, लेकिन कार्रवाई में सेना के भी दो जवान शहीद हो गए। इसके अलावा एक जवान जख्मी भी है। सेना ने आतंकियों के पास से दो ए के फोर्टी सेवन राइफल और ग्रेनेड लॉन्चर मिला है। जवान इस इलाके में घुसपैठ की जानकारी मिली थी। इसके बाद जवान यहां तलाशी अभियान चला रहे थे। उस वक्त ही मुठभेड़ हुई। इससे पहले मंगलवार को नौगाम सेक्टर में ही नौगाम सेक्टर में चार आतंकियों को मार गिराया था और एक को जिंदा पकड़ लिया था। सेना ने बताया था कि सभी आतंकी विदेशी है। Uttarakhand के पूर्व मंत्री और बीजेपी नेता Harak Singh Rawat पर रेप का मामला दर्ज किया गया है। बत्तीस साल की एक महिला ने दिल्ली के Safadarjung इनक्लेव थाने में FIR दर्ज कराई है। इसमें आरोप लगाया गया है कि Rawat ने उसके साथ रेप किया। वह लंबे समय से उसका शोषण कर रहे थे। Harak Singh Rawat पर साल 2014 में ही छेड़छाड़ का मामला दर्ज किया गया था। पुलिस जांच कर रही है कि शिकायतकर्ता महिला वही है या कोई और। महिला का आरोप है कि उस पर पुलिस के पास न जाने का दबाव बनाया जा रहा था। महिला असम की रहने वाली बताई जा रही है। Rawat Uttarakhand में हरीश रावत सरकार में मंत्री थे। पिछले दिनों वे बगावत कर बीजेपी में चले गए थे। गोरक्षा के नाम पर दलितों और महिलाओं के साथ हुई बदसलूकी की घटनाओं से घिरी केंद्र सरकार पर उनके अपने मंत्री रामदास अठावले ने भी गुस्सा दिखाया है। उन्होंने कहा कि गोरक्षा के साथ ही मानवों की रक्षा जरूरी है। उन्होंने कहा कि गोरक्षा के नाम पर मानवों की हत्या करना मुझे ठीक नहीं लगता। महाराष्ट्र से आने वाले दलित नेता अठावले ने कहा कि सरकार दलितों की रक्षा की गारंटी दे। हालांकि उन्होंने कहा कि हिंदू धर्म को मानने वाले गाय को मां मानते हैं।
अगर गाय को मारा जाएगा तो मैं उसके खिलाफ खड़ा हो जाऊंगा। इसके बावजूद गोरक्षा के साथ ही मानव रक्षा सुनिश्चित करना होगा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी से राज्य में शराबबंदी के असर का अध्ययन कराने का आग्रह किया, जिसे बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक ने स्वीकार कर लिया। नीतीश ने बिहार विधान परिषद की ओर से सत्यार्थी को सम्मानित करने के लिए आयोजित एक समारोह में ये आग्रह किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम जानते हैं कि शराबबंदी से माहौल पूरी तरह बदल गया है। शराबबंदी के बाद शराब छोड़ने वाले लोगों के जीवन में सुधार हुआ है, परंतु हमें इस पर एक तटस्थ संगठन की ओर से एक विस्तृत और वैज्ञानिक अध्ययन की जरूरत है। सत्यार्थी ने कहा कि शराबबंदी छोटा कदम नहीं है, बल्कि एक साहसिक कदम है। इसे बाल उत्पीड़न और मजदूरी पर अंकुश लगाने में जरूर मदद मिलेगी। मैं अध्ययन कराने के सुझाव को स्वीकार करता हूं। बिहार में गंडक नदी में उफान से साहिबगंज के दियारा इलाके के 2000 घरों में बाढ़ का पानी घुस गया। बीती रात अचानक जलस्तर में तेज से वृद्धि हुई। इसे आठ पंचायतों के करीब पच्चीस हजार आबादी प्रभावित है। बाढ़ प्रभावित लोगों का सुरक्षित स्थान पर पलायन जारी है। दियारा इलाके के बाढ़ पीड़ितों के लिए प्रशासन की ओर से राहत कैंप खोले जाने की घोषणा हवा हवाई साबित हो रही है। बाढ़ पीड़ितों ने स्थानीय प्रशासन के खिलाफ आक्रोश व्यक्त करते हुए बताया कि राहत के नाम पर भी तक कुछ भी नहीं मिला है। लोगों ने बांध पर शरण ले रखा है। राशन व पशुचारा की संकट उत्पन्न हो गई है। बाढ़ प्रभावित गांव के लोगों के लिए राहत कैंप खोले जाने की घोषणा की गई थी, लेकिन कैंप में किसी तरह की व्यवस्था नहीं है। असम इस वक्त बाढ़ से बेहाल है। राज्य के 22 जिलों के 3,374 गांव के करीब 18 लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। असम इस वक्त बाढ़ से बेहाल है। राज्य के 22 जिलों के 3,374 गांव के करीब 18 लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। हजारों लोगों ने राहत शिविर में शरण ली हुई है। इस बाढ़ से अब तक 21 लोगों की मौत हो गई है। राज्य में बाढ़ से बिगड़ते हालात को देखते हुए प्रभावित क्षेत्रों का केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने जायजा लिया। राजनाथ मुख्य रूप से नौगांव, मोरीगांव और काजीरंगा नेशनल पार्क का दौरा किया। इस दौरान गृहमंत्री बाढ़ प्रभावित लोगों के लिए बनाए गए राहत शिविरों का भी जायजा लिया। उनके साथ राज्य के सीएम सर्बानंद सोनोवाल भी मौजूद थे। केवल लोगों को ही नहीं, जानवरों को भी बाढ़ में मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक काजीरंगा पार्क में बने 130 फॉरेस्ट कैंप पानी में डूब चुके हैं। बाढ़ में अब तक 60 गैंडों समेत 25 से ज्यादा जानवरों की मौत हो चुकी है। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। नमस्कार।